चैप्टर फाइव उपसर्ग प्रत्यय प्रीफिक्स एंड सफिक्स। शब्द रचना वर्ड वर्ड फॉर्मेशन वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं, ऋण, यौगिक और योग ऋण। मूलतः शब्द के दो ही भेद होते हैं, ऋण और यौगिक। योग ऋण अर्थ की दृष्टि से ऋण होता है, रचना की दृष्टि से यौगिक और योग ऋण समान होते हैं। ऋण के हम खंड नहीं कर सकते, अतः रचना में यौगिक ही रह जाते हैं, जिनसे हम शब्द रचना कर सकते हैं। यौगिक शब्दों की रचना तीन प्रकार से होती है, उपसर्ग से, प्रत्यय से और समास से। उपसर्ग से अति प्लस अंत अत्यंत, उपसर्ग है अति, मूल शब्द है अंत, अत्यंत मतलब यौगिक शब्द। प्रत्यय से लेन प्लस दार लेनदार, मूल शब्द है लेन, प्रत्यय है दार, यौगिक शब्द है लेनदार। समास से होता है प्रति शब्द है प्लस दिन शब्द है प्रतिदिन, यौगिक शब्द। कभी कभी एक ही मूल शब्द में उपसर्ग एवं प्रत्यय दोनों का प्रयोग होता है, जैसे स्व प्लस तंत्र प्लस ता स्वतंत्रता। यहाँ स्व जो है वो उपसर्ग है, मूल शब्द है तंत्र और प्रत्यय है ता। कभी कभी दो प्रत्ययों का एक साथ प्रयोग किया जाता है, जैसे समझ प्लस दार प्लस ई तो समझदारी, ठीक है। उपसर्ग प्रीफिक्स, उपसर्ग मतलब उप जो का मतलब होता है समीप और प्लस सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना, का अर्थ है किसी शब्द के समीप आकर नया शब्द बनाना। जो शब्दांश शब्दों के आदि में जुड़कर उनके अर्थ में कुछ विशेषता लाते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। हार शब्द का अर्थ है पराजय, परंतु इसी शब्द के आगे प्र शब्दांश को जोड़ने से नया शब्द बनेगा। प्रहार, प्र प्लस हार, जिसका अर्थ है चोट करना। इसी तरह आ जोड़ने से आहार भोजन, सम जोड़ने से संहार विनाश तथा वी जोड़ने से विहार घूमना इत्यादि शब्द बन जाएँगे। उपयुक्त उदाहरण में प्र, आ, सम और वी का अलग अलग कोई अर्थ नहीं है, परंतु जब हार के साथ ये जुड़ता है तो उसके अर्थ में इन्होंने परिवर्तन कर दिया। इसका मतलब हुआ कि ये शब्द सभी शब्दांश और ऐसे शब्द शब्दांशों को उपसर्ग कहते हैं। हिंदी में प्रचलित उपसर्गों को निम्नलिखित भागों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, उर्दू और फारसी के उपसर्ग, अंग्रेजी के उपसर्ग, उपसर्ग के समान प्रयोग प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के अव्यय, संस्कृत के उपसर्ग।
हम्म, अति उपसर्ग है, अर्थ में अधिक से बनता है अत्यधिक, अत्यंत, अतिरिक्त, अतिशय। हम्म अधि के बाद अधि ऊपर श्रेष्ठ, तो अधिकार, अधिपति, अधिनायक। अनु का मतलब पीछे या समान, अनुचर, अनुसरण, अनुकरण, अनुसार, अनुशासन। अप जैसे अर्थ है इसका बुरा या हीन, अपक्षय, अपमान, उपकार। अभि मतलब सामने, चारों ओर, पास। अभियान, अभिषेक, अभि अभिनय और अभिमुख। अव मतलब हीन या नीच, अवगुण, अवनति, अवतार, अवतरण। आ का अर्थ है तक या समेत, आजीवन, आगमन, आरक्षण, आक्रमण। उत मतलब ऊँचा, श्रेष्ठ, ऊपर। उद्गम, इसका मतलब अर्थ है उद्गम, उत्कर्ष, उत्तम, उत्पत्ति। उप मतलब होता है निकट, सदृश, गुण। शब्द है उपदेश, उपवन, उपमंत्री, उपहार। दूर मतलब बुरा, दुर मतलब बुरा, कठिन, जैसे दुर्जन, दुर्गम, दुर्दशा, दुराचार। दुष मतलब बुरा या फिर कठिन, दुष्चरित, दुशासन, दुष्कर। निर मतलब बिना, बाहर, निषेध, निरपराध, निर्जन, निराकार, निर्गुण। निश मतलब रहित, पूरा, विपरीत शब्द हैं निस्सार, निस्तार, निश्चल, निश्चित। नि मतलब निषेध, अधिकता, नीचे। निवारण, निपात, नियोग, निषेध। परा मतलब उल्टा, पीछे। पराजय, पराभव, परामर्श, पराक्रम। परि का मतलब है आसपास, चारों ओर, चारों तरफ। परिजन, परिक्रम, परिपूर्ण, परि, परिणाम। प्र मतलब अधिक, आगे। इसका शब्द है प्रख्यात, प्रबल, प्रस्थान, प्रकृति। प्रति का मतलब है उल्टा, सामने, हर एक शब्द है प्रतिकूल, प्रत्यक्ष, प्रतिक्षण, प्रत्येक। वी मतलब है विभिन्न, भिन्न, विशेष शब्द है विदेश, विलाप, वियोग, विपक्ष। सम मतलब है उत्तम, साथ, पूर्ण शब्द है संस्कार, संगम, संतुष्ट, संभव। सु मतलब अच्छा या अधिक, सुजन, सुगम, सुनिश्चित, सुशिक्षित, सुपात्र। हिंदी के उपसर्ग। हम्म। उपसर्ग है अ, अर्थ है अभाव, निषेध, अछूता, <clears throat> अगात, अघात, अटल। अन मतलब अर्थ है अभाव, निषेध और अनमोल। अनमोल, अनबन, अनपढ़ शब्द हैं। कु मतलब बुरा शब्द है, कुचाल, कुचेला, कुचक्र। दू मतलब अर्थ है कम, बुरा। दुबला, दुलारा, दुधारू।
नी मतलब कमी, निगोड़ा, निडर, निहत्था निकम्मा। ओ अर्थ है हीन, निषेध। ओगुन, ओधर, ओसर, ओसान, भर आ, मतलब पूरा, भरपेट, भरपूर, भरसक, भरमार। सु मतलब अच्छा, सुडोल, सुजान, सुढ, सुघड़, सुफल। अध मतलब आधा, अधपचा, अधकच्चा, अधमरा, अधकचरा। उन मतलब एक कम, उनतीस, उनचालीस, उनपचास, उनसाठ, उनसत्तर। पर मतलब दूसरा या बाद में, बाद का। परलोक, परोपकार, परसर्ग, परहित। बिन मतलब बिना निषेध, बिन व्याह, बिन बादल, बिन पाए, बिन जाने। अरबी फारसी के कुछ उपसर्ग, कम मतलब थोड़ा, हीन, कमज़ोर, कमबख्त, कमअक्ल, खुश मतलब अच्छा, खुशनसीब, खुशखबरी, खुशहाल, खुशबू। गैर मतलब निषेध, गैर हाजिरी, गैर कानूनी, गैर मुल्क, गैर जिम्मेदार। ना अर्थात अभाव, नापसंद, नासमझ, नाराज़, नालायक। ब मतलब और या फिर अनुसार, बनाम, बदौलत, बदसूर, बगैर। बा मतलब सहित, बाकायदा, बाइज्जत, बा अदब, बा मौका। बद अर्थ है बुरा, बदमाश, बदनाम, बदकिस्मत, बदबू। बे मतलब बिना, बेईमानी, बेइज्जत, बेचारा, बेवकूफ़। बिला मतलब बिना, बिलावजह, बिलाशक। ला मतलब रहित, लापरवाह, लाचार, लावारिस, लाजवाब। सर मतलब मुख्य, सरताज, सरदार, सरपंच, सरकार। हम मतलब समान, साथ वाला, हमदर्दी, हमराह, हम उम्र, हमदम। हर का अर्थ है प्रत्येक, हर दिन, हर साल, हर एक, हर बार। अंग्रेज़ी का उपसर्ग। हम्म, सब मतलब अधिक, नीचे, सब जज, sub committee, sub inspector, deputy मतलब सहायक, deputy collector, deputy registrar, deputy minister, vice मतलब सहायक, viceroy, vice chancellor, vice president, general मतलब प्रधान, general manager, general secretary, chief मतलब प्रमुख, chief minister, chief engineer, chief secretary, head मतलब मुख्य, हेड मास्टर, हेड क्लर्क। उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाले संस्कृत के अव्यय। उपसर्ग है अध, अर्थ है नीचे, अधपतन, अधोगति, अधोमुखी, अधोलिखित, अतः भीतरी, अंतकरण, अंतपुर, अंतर्मन, अंतर्देशी। अ मतलब अभाव, अशोक, अकाल, अनीति। चिर मतलब बहुत देर, चिरंजीवी, चिरकुमार, चिरकाल, चिरायु।
उपसर्ग। पुनर् मतलब फिर, पुनर्जन्म, पुनर्लेखन, पुनर्जीवन। बहिर् मतलब बाहर, बहिर्गमन, बहिष्कार। सत मतलब सच्चा, सज्जन, सत्कर्म, सदाचार, सत्कार्य। पुरा मतलब पुरातन, पुरातत्व, पुरातत्वत, सम मतलब समान, समकालीन, समदर्शी, समकोण, समकालिक। सह मतलब साथ, सहकारी, सहपाठी, सहयोगी, सहचर। प्रत्यय सफिक्स प्रत्यय मतलब प्रति साथ में पर बाद में। प्लस अय मतलब चलने वाला शब्द शब्द का अर्थ है पीछे चलना। जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में विशेषता या परिवर्तन ला देते हैं, वे प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे दयालु, दया शब्द के अंत में आलू जुड़ने से अर्थ में विशेषता आ गई। अतः यहाँ आलू शब्दांश प्रत्यय है। प्रत्ययों का अपना अर्थ कुछ भी नहीं होता और ना ही इनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से किया जाता है। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय। वे प्रत्यय जो धातु रूट वर्ड में जोड़े जाते हैं, कृत प्रत्यय कहलाते हैं। कृत प्रत्यय से बने शब्द कृदंत, कृत प्लस अंत शब्द कहलाते हैं, जैसे लेख प्लस अक लेखक। यहाँ अक कृत प्रत्यय है तथा लेखक कृदंत शब्द है। वे प्रत्यय जो धातु को छोड़कर अन्य शब्दों संज्ञा, सर्वनाम व विशेषण में जुड़ते हैं, तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। तद्धित प्रत्यय से बने शब्द से तद्धितांत शब्द कहलाते हैं, जैसे सेठ प्लस आनी, सेठानी। यहाँ आनी तद्धित प्रत्यय है तथा सेठानी तद्धितांत शब्द है। कृत प्रत्यय प्राइमरी सफिक्स, अक, लेख, पाठ, क्र, गे, लेखक, पाठक, कारक और गायक। अन मूल शब्द है पाल, सह, चे चर। उदाहरण है पालन, सहन, नयन, चरण। अना, घट, तल, what, with, जैसे घटना, तुलना, बदना, वेदना। अनिय, मान, रम, दृश, पूज, श्रु, माननीय, रमणीय, दर्शनीय, पूजनीय, श्रवणीय। आ, सुख, भूल, जाग, पूज, ईश, भिष, सूखा, भूला, जागा, पूजा, इच्छा, भिक्षा। आई, लड़, सिल, पड़, चढ़, लड़ाई, सिलाई, पढ़ाई, चढ़ाई। आन, उड़, मिल, दौड़, उड़ान, मिलान, दौड़ान। ई, हर, गिर, दशरथ, माला, हरि, गिरी, दशरथी, माली। इया, छल, जड़, बड़, घट, छलिया, जड़िया, बुढ़िया, घटिया। इत, पठ व्यथा फल पुष्प। पठित व्यथित फलित पुष्पित। इत्र चरपोखन चरित्र पवित्र खनित्र। इयल अड़ मन सड़ अड़ियल मरियल सीरियल। ई हंस बोल त्यज रेत। हँसी बोली त्यागी रेती। उक इच्छ भिक्ष इच्छुक भिक्षुक तव्य क्र व्रच कर्तव्य वक्तव्य। ता आ जा बह मर गा। आता जाता बहता मरता गाता। ति अ प्री शक भज। अति प्रति शक्ति भक्ति ते में जा खा जाते खाते। हम्म। प्रत्यय है त्र मूल शब्द है अन्य सर्व अस उदाहरण अत्यंत सर्वत्र अस्त्र। न प्रत्यय है धातु है कंद वंद मंद खिद बेल ले। क्रदन वंदन मंदन खिन्न बेलन लेन। न प्रत्यय है पढ़ लिख बेल गा और उदाहरण है पढ़ना लिखना बोलना गाना। म में धातु है दा और धा दाम धाम। य में है गद पद क्र पंडित पश्चात दंत ओष्ठ। तो गद पद ग्रंथ पांडित्य पाश्चात्य दंत्य ओष्ठ्य। या मृग विद मृगया विद्या। रू गे में धातु है मृगया विद्या। सॉरी गेरु। वाला जैसे देने आना पढ़ना देने वाला आने वाला पढ़ने वाला। या रख बच डांट खा। रखैया बचैया डटैया डडैया बटैया। वही खा खवैया। आहार होना रखना खेवना। होनहार रखनहार खेवनहार। हम्म। तद्धित प्रत्यय नॉमिनल सफिक्स आई पछताना जगना पछताई जगाई। आइन पंडित ठाकुर पंडिताइन ठाकुराइन। आई पंडित ठाकुर लड़ चतुर चौड़ा पंडिताई ठकुराई लड़ाई चतुराई चौड़ाई। आनी सेठ नौकर मठ सेठानी नौकरानी मठानी। आयत बहु पंच अपना बहुतायत पंचायत अपनायत। आर और आरा। लोहा सोना दूध गाँव लोहार सोनार दूधार गवार। आहट चिकना घबरा चिल कड़वा चिकनाहट घबराहट चिल्लाहट कड़वाहट। इल फेन कूट तंत्रा जटा, पंख, स्वप्न, धूम, फेनिल, उदाहरण, फेनिल, कुटिल, चंद्र, चटिल, पंकिल, स्वप्निल, धूमिल। इष्ट में कन, वर, गुरु बल, कनिष्ठ, वरिष्ठ, गिरिष्ठ, बलिष्ठ। ई, सुंदर बोल, पक्ष, खेत, ढोलक, तेल, देहात। जिसमें सुंदरी बोली, पक्षी, खेती, ढोलक, तेली, देहाती। इन में ग्रा, ग्राम, कुल तो ग्रामीण, कुलीन, ईय, भवत, भारत, पाणिनि, राष्ट्र, भवदीय, भारतीय, पाणिनीय और राष्ट्रीय। हम्म, हो गया। इसके बाद प्रत्ययों को के पूर्वोक्त वर्गीकरण कृत व तद्धित को कई भाषाविद उचित नहीं मानते हैं, क्योंकि हिंदी में कई प्रत्यय ऐसे हैं जो दोनों रूपों में आते हैं, अर्थात धातु में भी जुड़ते हैं और संज्ञा आदि शब्दों में जुड़ते हैं, जैसे एरा, लूट प्लस एरा, इसमें कृत प्रत्यय है तो लुटेरा, और चाचा प्लस एरा तो तद्धित प्रत्यय है चचेरा, ठीक है। आई में पढ़ प्लस आई कृत प्रत्यय तो पढ़ाई, और भला प्लस आई तद्धित प्रत्यय भलाई। नी में कतर प्लस नी तो कृत प्रत्यय है कतरनी, और ऊंट प्लस नी ऊँटनी, यह तो तद्धित प्रत्यय। ये भाषाविद प्रत्यय के वर्गीकरण के लिए ऐतिहासिक आधार को उचित ठहराते हैं। इतिहास या स्रोत के आधार पर हिंदी प्रत्ययों को चार वर्गों में विभाजित किया जाता है: तत्सम प्रत्यय, तद्भव प्रत्यय, देशज प्रत्यय, विदेशज प्रत्यय। तत्सम प्रत्यय प्रत्यय आ बोधक अर्थ है, स्त्री प्रत्यय, भाववाचक संज्ञा प्रत्यय। उदाहरण है आदरणीय, प्रिया, माननीय, सूता, इच्छा, पूजा। आनी स्त्री और प्रत्यय, इसमें देवरानी, भवानी, मेहतरानी। आलू विशेष प्रत्यय वाला, कृपालु, दयालु, निद्रालु, श्रद्धालु। हम्म। उसके बाद है कुछ तद्भव प्रत्यय, ये तो थे तत्सम प्रत्यय। तद्भव प्रत्यय इस जैसे अंगड़ वाला तो बतंगड़, ठीक है, अंतु मतलब वाला, रटंतु घुमंतु। अत संज्ञा प्रत्यय तो खपत पड़त रंगत लिखत। आध संज्ञा प्रत्यय, विषांध सड़ांध। आ इसमें अच्छा, घोड़ा, बड़ा, लड़का। आई भावक भाववाचक प्रत्यय है इसमें कठिनाई, बुराई, सफाई। आऊ वाला है इसमें खाऊ, टिकाऊ, पंडिताऊ, बिकाऊ।
आप, आपा, ये भाव है इसमें तो मिलाप, अपनापा पुजापा, बुढ़ापा, रड़ापा, आरा आरा, आर करने वाला होता है। कुम्हार, लुहार, चमार, घसियारा पुजारी, आरी के लिए पुजारी, भिखारी, आलू में करने वाला है तो झगड़ालू, दयालु, आवट, भाववाचक है तो कसो, कसावट, ठीक है, कसावट हो गया, बनावट हो गया बिनावट हो गया, लिखावट हो गया, सजावट हो गया। और कुछ है देशज प्रत्यय में के उदाहरण है, प्रत्यय है अक्कड़ वाला, अक्कड़ मतलब वाला, घुमक्कड़, पियक्कड़, भुलक्कड़, अड़ मतलब अंधड़, भुक्कड़, आक, चटाक, धड़ाक, धड़ाका, धमाका, फटाफट, फटाक, आटा में खर्राट, फर्राट, ईयल में मतलब वाला, अड़ियल, दड़ियल, सरी सड़ियल, ठीक है। विदेशज या विदेशी प्रत्यय, अरबी फारसी प्रत्यय, ठीक है। आ मतलब भाववाचक, सफेदा, खराबा, आन मतलब भाववाचक, जुर्माना, दस्ताना, मर्दाना, मस्ताना, हम्म, ये विशेषवाचक जनाना। अच्छा, आनी मतलब संबंधवाचक, जिस्मानी, बर्फानी, रूहानी, इयत भाववाचक, ये विदेश चले ना, अंग्रेजियत, असलियत, अहमदियत, इंसानियत, खैरियत, कार करने वाला, का, काश्तकार, दस्तकार, सलाहकार, पेशकार, खोर खाने वाला, खमखोर, घुसखोर, रिश्वतखोर, हरामखोर, गर गरी इसमें करने वाला, कारीगरी, किम, किमियागर, बाजीगर, गिरी, जादूगरी, कुलीगिरी, बाबूगिरी, गार करने वाला, परहेजगार, मददगार, यादगार, रोजगार, गाह, स्थान, स्नानवाचक, जैसे ईदगाह, चारगाह, बंदरगाह। अंग्रेजी के कुछ इस प्रकार है। प्रत्यय है इज्म, बोधक अर्थ है वाद, मत, जैसे कम्युनिज्म, बुद्धिज्म, सोशलिज्म, मार्क्सिज्म। इष्ट मतलब वादी व्यक्ति, कम्युनिस्ट, बुद्धिस्ट, मार्क्सिस्ट, सोशलिस्ट, ठीक है।